Assalamu alaikum viewers, welcome to my YouTube channel. In today's module, I will be teaching you about Introduction to Accounting Basic Concepts for Commerce Lectureship and other Commissions. आज मैं बहुत ही बेसिक चीज़ों के बारे में डिस्कस करना चाहती हूँ। उसका रीज़न ये है कि देखें, I know कि ये बहुत सारे स्टूडेंट्स को पता होंगे, लेकिन काफ़ी सारे ऐसे नॉन बिजनेस स्टूडेंट्स हैं या फिर ऐसे स्टूडेंट्स हैं जिनकी स्टडीज़ में बहुत ज़्यादा गैप आ चुका है, तो उनको ये बेसिक कॉन्सेप्ट्स भी भूल चुके होंगे। So I am starting from the very basic concepts and this is the very first lecture of accounting. आज से मैं स्टार्ट कर रही हूँ लेक्चर, इंशाल्लाह मैं इसके पार्ट्स अब डेली बेसिस पे अपडेट करती रहूँगी। सो, सबसे पहले मैं ये बताना चाहती हूँ कि why we use accounting. Guys, you know that accounting is basically the language of business. Accounting language कहलाती है बिजनेस की। आप जानते हैं जब तक आपको कोई लैंग्वेज नहीं आती, आप दूसरों से अपनी फीलिंग्स एक्सप्रेस नहीं कर सकते, आप किसी से कम्युनिकेट नहीं कर सकते हो, आप किसी को अपनी जो है feelings, whatever your points are, आप किसी को दुनिया को शो नहीं कर सकते। So language is really important. So why it is known as language of business? Just look at the example. For suppose कि अगर आपने कोई बिज़नेस खोला, ठीक है, नॉर्मल आपकी शॉप है, आपने दो तीन महीने उसे अच्छे से चलाया, ठीक है, अब आपके कस्टमर्स के रिलेशंस बहुत अच्छे बन चुके हैं। अब काफ़ी सारे ऐसे कस्टमर्स हैं जो चाहते हैं कि उधार पे हमें कोई चीज़ दो, ठीक है, तो अब काफ़ी सारे ऐसे कस्टमर्स होंगे उधार के बेसिस पे भी आपसे चीज़ें लेंगे। अब बात ये आती है कि अगर आपके टेन टू फिफ्टीन कस्टमर्स ऐसे हैं जिन्होंने आपसे उधार पे लिया है कुछ, तो क्या आपकी इतनी मेंटल एबिलिटी है कि आप बिना कुछ रिकॉर्ड किए, बिना कुछ लिखे सब कुछ याद रख सको कि मैंने कितने कस्टमर्स थे, कौन से कस्टमर्स थे जिन्होंने ये ये सौदा लिया था, कौन से कस्टमर का एग्जैक्टली इतना पैसा था मुझ पे। या आप ये सपोज़ करें कि कोई अच्छा बिजनेस इंट्रोड्यूस कर रहे हो और आपने काफ़ी जगहों से लोन दिया है, वन फ्रॉम your friend जो आपका क्लोज फ्रेंड है, other from any financial institution और बैंक, ठीक है। नाउ आप कैसे रिकॉग्नाइज़ करोगे, कैसे याद रखोगे कि इतना अमाउंट मैंने इस बैंक से लिया, मुझे इतना इंटरेस्ट पे करना है और इतने टाइम के बाद मुझे वो रिटर्न करना है। सो, इस यही वो पॉइंट है जहाँ पे हम ये कहते हैं कि इंसान की मेंटल पावर इतनी ज़्यादा नहीं है। There is a need कि कोई ऐसा सिस्टम होना चाहिए जिससे ये सारी ट्रांजैक्शंस रिकॉर्ड की जाएं कि बिज़नेस में क्या चीज़ आ रही है, पैसा कब जा रहा है, पैसा कब आया, ये सारी डिटेल हमें अकाउंटिंग बताती है। इसीलिए हम लोग अकाउंटिंग की इंफॉर्मेशन पढ़ते हैं। अब आपको अच्छे से समझ आ गया होगा कि अकाउंटिंग क्यों की जाती है, क्योंकि उसका रिकॉर्ड रखना बहुत ज़रूरी है ताकि बिज़नेस को पता तो चले कि प्रॉफिट कितना हुआ, पैसा कहाँ गया, मैंने किससे पैसा लिया।
जो पैसा लिया है वो कितना है और कब मुझे पे करना है वापस, क्योंकि अगर लिखा नहीं होगा तो इंसान बहुत सारी चीज़ें भूल जाता है और इससे क्या हो सकता है, आपके लिए ट्रबल हो सकता है। So let's start with the definition. Account according to American Institute of Certified Public Accountants, A I C P A, accounting is the art of recording. Art है रिकॉर्ड करने का। रिकॉर्ड मीन्स कि कोई भी ट्रांजैक्शन हुई, कोई भी हरकत हुई है जो इकोनॉमिक है, उसको आपने लिख दिया ऑन अ पेपर और on a book. But remember thing this thing कि रिकॉर्ड ऐसे नहीं करना है, ऐसे ही लिख देना, no, in a systematic way, date wise एक प्रॉपर ऑर्डर में लिखना है। The second thing is classifying. दूसरा स्टेप रिकॉर्ड के बाद है उसको क्लासीफाई करना, क्योंकि there are lot of transactions. कुछ कैश ट्रांजैक्शंस हुई, कुछ आपने लोन लिया है, कुछ आपके खर्चे हुए हैं, कुछ आपकी इनकम है, उन सबको आपको स्पेसिफिक अकाउंट में डालना है। एक दफ़ा आपने सब कुछ एक जगह पे लिखा, now will you you will move them to a individual account, जो स्पेसिफिक उनका अकाउंट है। जैसे कैश ट्रांजैक्शंस है, सारी कैश में जाएंगी। एक अकाउंट पेबल है, उधार लिया है, सारी ट्रांजैक्शंस वहाँ पे जाएंगी। So this is known as classifying and summarizing in a significant manner and terms of money. Now अब क्या करना है, we have to summarize them. Summarize होता है इन अ ट्रायल बैलेंस कि we add all the transactions, debit side और क्रेडिट साइड को ऐड करेंगे and we then we will see that either debit is equals to the credit. Debit and credit का कॉन्सेप्ट मैं आपको बताऊंगी in a next lecture, so don't worry. Basically मतलब अकाउंटिंग से हमें क्या पता चला कि एक ऐसा स्टेप है जिसमें हम बिजनेस की कोई भी ट्रांजैक्शंस रिकॉर्ड करते हैं, क्लासीफाई करते हैं, समराइज़ करते हैं जो पैसे की हैं, लेकिन रिमेंबर this, वो ट्रांजैक्शंस जो मनी वैल्यू रखती हैं उनको, और एट the end उसका रिज़ल्ट निकालते हैं। उस रिज़ल्ट से हमें पता चलता है बिज़नेस ने कितना मुनाफा किया, जो हमने सारे काम किए वो प्रॉफिटेबल थे भी या लॉस में गए हम लोग, कहाँ कंपनी की पोजीशन है, स्टेटस क्या है कंपनी का। The next definition is accounting is process of identifying, measuring and communicating economic information to make decisions. Same है, accounting is a process. Process means कि जिसमें सर्टेन स्टेप्स इन्वॉल्व हों। ऑफ आइडेंटिफाइंग, वही बात है कि पहले हम ट्रांजैक्शंस को आइडेंटिफाई करेंगे, उनको फिर मेजर करेंगे and finally at the end हम क्या करते हैं, इस इंफॉर्मेशन को कम्युनिकेट करते हैं। कम्युनिकेट किससे कर सकते हैं? टू the internal users और टू the external users, ताकि डिसीजन मेकिंग हो सके। क्योंकि अकाउंटिंग हो क्यों रही है?
जब हमें पता चलेगा मुनाफा हुआ या लॉस हुआ या जो है हमारा लोन ज़्यादा बढ़ रहा है हमारे एक्चुअल जो है ऑनर इक्विटी से, तभी तो हम डिसीजन लेंगे। जब एंड में हाथ में कोई चीज़ आएगी तभी तो हम जो है डिसीजन ले सकते हैं। सो ये हमें डिसीजन मेकिंग में हेल्प करती है। The function of accounting is to provide quantitative information. अब मैंने आपको पहले ही बताया था क्वांटिटेटिव इंफॉर्मेशन यूज़ करती है, not qualitative. Quantity होती है जिसे हम नंबर में एक्सप्रेस कर सके, जो पैसे की वैल्यू रखती हो। फॉर सपोज not necessary कि कैश, कोई फर्नीचर है, फर्नीचर की वैल्यू है कैश में ऑब्वियसली। एनीथिंग एल्स, कोई टूल्स हो गए, स्टेशनरी हो गई, उन सब की मनी वैल्यू है तो वो चीज़ें रिकॉर्ड होंगी। लेकिन किसी का हार्ड वर्क है, क्या हम हार्ड वर्क को मनी की वैल्यू में जज कर सकते हैं? नो। हम उसको उस ट्रांजेक्शन को नहीं लिख सकते इसने इतना हार्ड वर्क कर दिया, नो। हाँ, अगर परफॉर्मेंस के बेस पे यूनिट ज़्यादा प्रोड्यूस किए उसको हम वो चीज़ रिकॉर्ड कर सकते हैं, लेकिन किसी की एफिशिएंसी, किसी के हार्ड वर्क को हम अकाउंटिंग में रिकॉर्ड नहीं करते। Now comes to the term book keeping. हमारे पास ये दोनों टर्म कंफ्यूज कंफ्यूजन क्रिएट करती हैं, अकाउंटिंग और बुक कीपिंग। इनमें क्या डिफरेंस है? सो, मैं आपको बताती हूँ कि book keeping is a small part of accounting. Accounting is a whole umbrella, एक पूरी अम्ब्रेला है। Book keeping is a smallest part of that umbrella, एक छोटा सा पार्ट है। यानी बुक कीपिंग में जस्ट एक रिकॉर्डिंग होती है और क्लासीफाइंग, जो मैंने आपको दो स्टेप बताए थे, रिकॉर्ड किया जाता है उसको, फिर अल्टीमेटली एक पर्टिकुलर अकाउंट में डाला जाता है, वो बुक कीपिंग होगी। उसके अलावा बाकी समराइजिंग हुई, हमने फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स बनाई और फाइनेंशियल रेशियोज़ बनाए, वो हमारी अकाउंटिंग होती है। यहाँ आप कुछ डिफरेंसेस देख सकते हैं, like decision making. Book keeping हमें डिसीजन मेकिंग में हेल्प नहीं करती क्योंकि स्टिल डेटा प्रॉपर फॉर्म में नहीं होती, लेकिन अकाउंटिंग हमें डिसीजन मेकिंग में हेल्प करती है। बुक कीपिंग के लिए हम लोग बोल सकते हैं कि वो क्लर्क भी बना सकता है, ठीक है, जिसके पास इतनी इन्फॉर्मेशन भले ना हो, लेकिन अकाउंटिंग के लिए एक एक्सपर्ट होना ज़रूरी है। बुक कीपिंग में हमारे पास जर्नल और लेजर बनते हैं, जबकि हमारी अकाउंटिंग में मैंने आपको बताया था balance sheet, profit and loss account, cash flow statement, ये सब बनता है। Now move to who are users of accounting information. Accounting information को कौन कौन यूज़ करता है? ऑनर्स, जो मालिक हैं। मालिक जानते हैं कि हमारा पैसा जो हमने लगाया है वो कितना बेनिफिशियल जा रहा है, क्या उसे सही यूज़ किया जा रहा है या नहीं, हमारे कंपनी में हमें मुनाफा हो भी रहा है या नहीं, क्योंकि उनको तो अपने डिविडेंड से मतलब है, ज़ाहिर बात है वो तो इन्फॉर्मेशन में इंटरेस्ट रखेंगे। The second is management.
As you know that owners तो हमें पैसा देते हैं, लेकिन मैनेज कौन करता है उनके पैसे को? He is manager. Manager सब काम को हैंडल करता है। So manager needs the information के ताकि पता चले कि एम्प्लॉयज़ अच्छे से काम कर रहे हैं या नहीं काम कर रहे हैं, ठीक है, और इसलिए ताकि मेजर डिसीजंस ली जा सकें। अगर कंपनी में देखा जाए कहीं पे थोड़ा ज़्यादा लॉस होने लगा है तो ना मैनेजमेंट क्या करेगी, न्यू स्ट्रेटजिक जो है डिसीजंस बनाएगी, कोई न्यू मिशन रख देगी, कोई न्यू टारगेट रखेगी नेक्स्ट टाइम के लिए। इसीलिए उसके लिए ये इन्फॉर्मेशन ज़रूरी है। Accounting information basically provides an eye and ear to management. Accounting information आँखें और ईयर्स है मैनेजमेंट के, यानी अकाउंटिंग के बगैर मैनेजमेंट नहीं चल सकती। The third one is creditor. Creditor यानी जो लोग हमें उधार देते हैं, जिनको हमें पर्टिकुलर पीरियड के टाइम के बाद पैसा देना है वापस, these are considered as creditors. So creditors need information. कोई भी बंदा हमें ऐसे उधार नहीं देता जब तक उसे पता नहीं होता कि भाई ये मुझे वापस वापस पैसा दे भी पाएगा या नहीं। The fourth is employees. Definitely employees जो हैं उनको इंटरेस्ट होता है, because अगर ऑर्गेनाइजेशन प्रॉफिट पे जा रही होती है, उसको काफ़ी सारे जो है बेनिफिट्स हो रहे होते हैं, तो डेफिनेटली आगे चल के वो क्या करते हैं, एम्प्लॉयज़ की सैलरीज इंक्रीज़ करते हैं, उनको किसी बोनस वगैरह दे देते हैं, सर्टेन फॉरेन ट्रिप्स जो है उनको दे देते हैं, और क्या करते हैं उनकी वर्किंग कंडीशन को इम्प्रूव कर देते हैं, लाइक अच्छा पेंट वेंट करवा दिया, अच्छी रिसोर्सेज प्रोवाइड कर दी, if the business has a huge amount of profit. तो इसीलिए एम्प्लॉयज़ को इंटरेस्ट होता है कि हमें फाइनेंशियल स्टेटमेंट पता चल सके कि अगर मुनाफा हो रहा है तो हम अपने हक के लिए लड़ सकें। The fifth one is investor. जो कंपनी में इन्वेस्ट करना चाहेगा उसको तो इंटरेस्ट होगा ही कि भाई मैं पहले इन्वेस्ट करूं, पता तो चले इसका कितना मुनाफा है, इसकी पोजीशन कितनी है। ज़ाहिरी पाँच करोड़ का मालिक है, लेकिन जब अंदर से पता चला एक करोड़ उसका अपना है, बाकी तो उसने उधार लिया है, तो ये कैसी अच्छी पोजीशन हुई? ये तो अच्छी पोजीशन नहीं हुई, जबकि ज़ाहिरी तो लगता है कि ये पाँच करोड़ का मालिक है। सेम इन अ केस अब अब गवर्नमेंट की बात करते हैं। Government need the information for tax purpose के जितना प्रॉफिट है उस हिसाब से टैक्स लगाए। कंज्यूमर्स आल्सो नीड, कंज्यूमर्स को इंफॉर्मेशन चाहिए होती है ताकि पता चल सके कि अवेलेबिलिटी कितनी है रिसोर्सेज वगैरह की। Now the branches of accounting. Basic accounting की कौन सी ब्रांचेस हैं? Number one financial accounting, number two cost accounting, number three management accounting, number four cost task accounting and the last is social accounting.
Financial accounting original accounting है बेसिकली, ठीक है, जिसमें हम लोग फाइनेंशियल स्टेटमेंट्स बताते हैं for the outside users. Creditors हो गए, बैंक्स हो गए, ये मतलब बेसिक अकाउंटिंग है जो इंट्रोड्यूस हुई थी और ये फाइनेंशियल यूज़र्स के लिए होती है, ओवरऑल आउटसाइडर्स के लिए। इसका बेसिक पर्पस होता है प्रॉफिट एंड लॉस कैलकुलेट करना जो बिजनेस ने पूरे साल में किया, और फाइनेंशियल पोजीशन यानी स्टेटस जानना पर्टिकुलर डेट पे कि इस डेट पे अब कंपनी की क्या पोजीशन है। This is financial accounting. The next is cost accounting. Cost accounting का पर्पस ही ये होता है the accounting that deals with cost, जो कॉस्ट मालूम करती है प्रोडक्ट का, पर यूनिट कॉस्ट मालूम की, डिपार्टमेंटल कॉस्ट मालूम करी है, या जो स्टेप्स होते हैं कॉस्ट हमारी जो अक्यूमुलेट हो रही होती है, स्टेप्स होते हैं ना वेरियस प्रोडक्ट को बनाने के, तो हर स्टेप की कॉस्ट कैलकुलेशन कर रही है। और ये सब क्यों करती है? ताकि मैनेजमेंट को डिसीजन लेने में हेल्प किया जाए और जो अगर कॉस्ट है उसको हम कंट्रोल कर सकें। Number third is management accounting. Management accounting is all the information, चाहे वो कॉस्ट अकाउंटिंग हो या financial accounting, that helps the management for decision making, जो मैनेजमेंट को हेल्प करती है ताकि वो नेसेसरी इंफॉर्मेशन ले सके और अपने फंक्शंस अच्छे परफॉर्म कर सके, लाइक प्लानिंग, ऑर्गेनाइजिंग, कोऑर्डिनेटिंग, जो भी उससे फंक्शंस करने थे। जैसे अगर वो बजटिंग कर रही है, बजट बना रही है, उसके लिए भी उसे पैसे की इंफॉर्मेशन चाहिए, तो वो सारा मैनेजमेंट अकाउंटिंग में मालूम करती है। Now tax accounting, ऐसी अकाउंटिंग जिसमें हम लोग फाइनल अकाउंट्स ही में, हमारा मतलब बेसिक मकसद होता है बनाने का कि हम ये अकाउंट्स इसलिए बना रहे हैं ताकि हम टैक्स पेमेंट की बात कर सकें, टैक्स मालूम कर सकें या टैक्स रिटर्न जो होना है उसे कैलकुलेट कर सकें। That is known as tax accounting. The last is social accounting. ये अकाउंटिंग की वो ब्रांच है जो सोशल रिस्पॉन्सिबिलिटी से डील करती है। इसका यही एम होता है कि किस तरह हम सोसाइटी को बेनिफिट दे सकें, जैसे कि मेडिकल सर्विसेज दे दी, एजुकेशनल सर्विसेज दी, this is known as these are known as social accounting. Basic functions of accounting. Accounting के बेसिक फंक्शंस में ये है कि पहले नंबर वन वो हेल्प करता है बुक अकाउंटिंग, बुक कीपिंग और रिकॉर्ड कीपिंग करने में। उसके अलावा हेल्प करता है कि इतनी सारी जो इन्फॉर्मेशन है, फाइनेंशियल एक्टिविटीज़ हैं, वो सारी अच्छे से कलेक्ट हो सकें और प्रॉपरली स्टोर हो सके इन अ सेफ प्लेस, कि in case of any query, any confusion हमारे पास प्रूव होना चाहिए। Along with that it also help in legal compliance. हमें लीगल कंप्लायंस को पूरा करने के लिए भी अकाउंटिंग हेल्पफुल है।
It helps in tracking tracking of several financial information daily और मंथली। देखिए, बहुत सारी ऐसी कंपनीज़ होती हैं जहाँ डेली बेसिस पे काफ़ी सारी ट्रांजैक्शंस हो रही होती हैं, तो ये हेल्प करती हैं हमें बेसिकली सारी इन्फॉर्मेशन जो दिन में इतनी सारी हो रही है उसको ट्रैक करने में। उसके अलावा डॉक्यूमेंट करने में, फाइनेंशियल हिस्ट्री जो लॉन्ग टर्म की हिस्ट्री भी है हमारी पिछले बहुत सारे ईयर्स की, उन सारी जो है डेटा को एक जगह पे डॉक्यूमेंट करने में हेल्प करती है। उसके अलावा फॉर्मुलेशन ऑफ पॉलिसीज़, पॉलिसीज़ में इस तरह से कि हमने एक साल के जब हमें डेटा मिलती है हम उस सारे को डीपली एनालाइज करते हैं एंड we जज के either this policy is good तो हम अगले ईयर भी वही इम्प्लीमेंट करें, but if it is not sound तो हम उस पॉलिसी में थोड़े चेंजेस कर दें ताकि हमारी कंपनी और अच्छे से रन हो सके। It also help in utilizing utilize in preparation of budgets. Budgets होते हैं एडवांस में आप जो है प्रेडिक्शंस कर रहे होते हो सेल्स की, कैश की, कि इतना अमाउंट इन्वेस्ट होगा, इतने यूनिट्स प्रोड्यूस होंगे, तो ये हमें बजटिंग और प्रिपरेशन ऑफ बजट में हेल्प कर रही है। Also help in reconciliation of information, दो फाइनेंशियल सिस्टम्स हैं उनको रिकॉन्साइल करने में, अगर कोई डिफरेंसेस आ रहे हैं तो कंपेयर करने में हेल्प करती है। उसके अलावा सारे एक्सटर्नल स्टेक होल्डर्स को इन्फॉर्मेशन देने में हेल्प करती है जिससे प्लानिंग हो सके, ग्रोथ हो सके बिजनेस की। वो ऐसे कि सपोज़ इन्वेस्टर्स जो इन्वेस्ट करना चाहते हैं तो कंपनी उनको अपनी अकाउंटिंग इन्फॉर्मेशन दिखाती है सारी कि ये रही हमारी पोजीशन बहुत अच्छी है, हमारी लाइबिलिटी कम है and we have actually the owner equity, हमारी ऑनर इक्विटी ज़्यादा है। तो क्या होता है, इससे इन्वेस्टर अट्रैक्ट होगा, अट्रैक्ट होगा तो हमारी बिजनेस ग्रोथ हो सकती है क्योंकि वो हमारी उसमें कंपनी में इन्वेस्ट करेगा। Now accounting information. Accounting information, remember this thing that it is the foundation. हर हर चीज़ के पिलर्स होते हैं जिसके बगैर कोई चीज़ नहीं रह सकती। तो अकाउंटिंग इंफॉर्मेशन, अकाउंटिंग अकाउंटिंग के वो पिलर्स हैं जिसके बगैर अकाउंटिंग नहीं चल सकती। आपको हर जगह, बड़ा बिजनेस हो छोटा हो, अकाउंटिंग इंफॉर्मेशन मस्ट है। So try to memorize it. Formula क्या है अकाउंटिंग की हमारी इक्वेशन का? Assets is equals to liability plus owners equity. Assets में एज you can see कि कैश आ सकते हैं, रिसीवेबल, प्रीपेड एक्सपेंसेस, इक्विपमेंट्स, और ये क्या बना रहे हैं, is equals to liability number one plus equity. Liability और इक्विटी मिला के क्या बनते हैं, एसेट्स। मैं इसको वन बाय वन एक्सप्लेन करती हूँ। एसेट्स होते हैं रिसोर्सेज ऑफ अ बिजनेस, यानी असासे। जब भी कोई बिजनेस स्टार्ट कर रहा है तो वो कुछ लगाएगा तो उसे मुनाफा होगा ना। बिजनेस होता है प्रॉफिट के लिए। प्रॉफिट ऐसे तो नहीं मिलेगा, you must have to invest certain cash और any natural resources like oil और the land और the capital, कुछ भी, लेकिन आपको कुछ तो कुछ तो उसमें इन्वेस्ट करना है। तो टोटल वैल्यू जो है ना आपकी प्रॉपर्टी की, आपके बिजनेस की पूरी वैल्यू, उसको हम क्या बोलते हैं, एसेट्स। और एसेट्स को रिसोर्सेज भी बोला जाता है ऑफ अ बिजनेस।
Now comes to liability. Liability होती है उधार जो हम दूसरों से ले रहे हैं और जिसे हमें पे करना है। उधार हम लोग पर्सनल फ्रेंड्स, रिलेटिव से ले सकते हैं और थ्रू अ थर्ड पार्टी, कोई बैंक है, बैंक भी हमें लोन देती है। उसके अलावा प्राइवेट फाइनेंशियल इंस्टीट्यूशंस भी कुछ ऐसे हैं जो हमें लोन दे रहे होते हैं। तो ये लाइबिलिटी है, कंपनी का उधार है जो कंपनी को पे करना है। ये उसकी अपनी पैसा नहीं है, ये दूसरों का पैसा है जो उसने इन्वेस्ट किया है। सो एसेट बनता है हमारे एक तो उधार से, यानी total value of a business जो बनी एक तो लाइबिलिटी से बनी, और लाइबिलिटी के अलावा दूसरा किससे बनी है, इक्विटी से। इक्विटी अब होती है ऑनर का अपना पैसा। कंपनी का ऑनर कौन होता है, शेयर होल्डर, यानी शेयर होल्डर जो था उसका अपना पैसा, जो पर्सनल पैसा है वो हमारा क्या होता है, इक्विटी। लेकिन जो दूसरों से लेके हमने इन्वेस्ट करा वो होता है लाइबिलिटी, और इन दोनों को मिला के बनती है assets. Now I will tell you the five major terms of accounting, जिसमें मैं तीन ऑलरेडी बता चुकी हूँ, asset, liabilities, capital and fourth revenue and five expense. इसको हम शॉर्ट फॉर्म में भी जो है मेमोराइज कर सकते हैं, ALCRE, A L C R E, ALCRE, that represent asset, liabilities, capital, revenue and expense. ये फाइव मेजर टर्म्स है जो आपको एनी how जो है रिकॉग्नाइज करनी है और याद रखनी है। Now what is revenue? Revenue income है जो हमारी ऑपरेशन से आई, यानी हमने बिजनेस किया तो हमें पैसा आया ना, जो हमने इन्वेस्ट किया व्हाटएवर, जो उसके बाद जो ऑपरेशंस हमने किए, कोई हम फर्नीचर सेल करते हैं, फर्नीचर सेल करने पे आखिर में जो हमें पैसा मिल रहा है that is revenue. अब रेवेन्यू किस किस्म का हो सकता है? सेल्स रेवेन्यू हो सकता है जो हमारे सेल्स से हमें आया। एक इंटरेस्ट रेवेन्यू होता है जो बैंक अर्न करती है। उसके अलावा सर्विस रेवेन्यू होता है, यानी हमने कोई सर्विस प्रोवाइड की, डॉक्टर जो है सर्विसेज दे रहा है, टीचर टीचिंग कर रहा है, वो उससे हमें रेवेन्यू मिला। या रेंटल रेवेन्यू, हमने कोई अपनी जगह रेंट पे दी है उससे पैसा। ये सारे रेवेन्यू की एग्जाम्पल है। एक्सपेंस, एक्सपेंस वो होता है मनी या जो हमने खर्चा करा किस लिए, रेवेन्यू को जनरेट करने के लिए, यानी फर्नीचर बनाने के लिए लकड़ी लगी होगी, लकड़ी के अलावा ग्लू लगी होगी, ग्लू के अलावा कोई पेंटिंग हुई होगी, अलॉन्ग विद that कुछ और एक्सपेंसेस लगे होंगे। सपोज़ जो एम्प्लॉयज़ को सैलरीज देनी होती हैं वो एक्सपेंस लगे, इलेक्ट्रिसिटी का बिल लग रहा है, फिक्स एसेट है उसमें डेप्रिसिएशन के एक्सपेंस लग रहे हैं, उसके अलावा एडवर्टिजमेंट का खर्चा हो रहा है, इनकम टैक्स का एक्सपेंस लग रहा है, ये सारे हमारे खर्चे होते हैं। So these are known as expenses.
Now comes to what is double entry system. Double entry system हमारा मोस्ट इम्पॉर्टेंट सिस्टम है अकाउंटिंग का। इसका मकसद है, अकाउंटिंग की बेस ये है कि जब भी हम कोई ट्रांजैक्शन रिकॉर्ड करते हैं, कोई भी काम हुआ, पैसे की जो भी वट्टा सट्टा हुआ या डीलिंग हुई, उसको हम रिकॉर्ड करते हैं तो हम दो अकाउंट्स में डालते हैं उसे। रिमेंबर this thing, कोई भी ट्रांजैक्शन हुई दो चीज़ों में जाएगी, one side goes to debit and other goes to credit. दो साइड्स कौन सी है? One side is debit and the second side is credit. Memorize these two words, one is debit and other is credit. कभी ये नहीं हो सकता कि एक ट्रांजैक्शन सिर्फ एक अकाउंट में जाएगी, नहीं, एक हमेशा डेबिट होगी तो दूसरी हमेशा क्रेडिट होगी। पहले मैं आपको ये पिक्चर दिखाना चाहती हूँ, उसको याद रखें कि ये पांच जो अल्सर मैंने आपको बताया था शॉर्ट फॉर्म, इन पांचों को कब इंक्रीज़ होने से वो डेबिट होता है और कब वो इंक्रीज़ होने से और डिक्रीज़ होने से क्रेडिट होता है। क्रेडिट और डेबिट रूल्स मस्ट आपको याद रखने हैं। जैसे मैं आपको पहले दो बताती हूँ, एसेट जो हमारी रिसोर्सेज थी, एक्सपेंस खर्चा, ये दोनों जब इंक्रीज़ होते हैं they move to debit. Whenever asset and expense increases it moves to debit side and whenever they decreases they goes to credit side. और बाकी जो तीन थे, हमारी लाइबिलिटी थी, हमारी इक्विटी थी और हमारा जो रेवेन्यू इनकम आई, वो सारे जब इंक्रीज़ होते हैं तो वो क्रेडिट होंगे और जब वो कम हो जाते हैं तो वो डेबिट साइड जाते हैं। यहाँ ऊपर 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 एग्जाम्पल दी हुई है, let's assume that a company borrows ten thousand from a bank. उन्होंने बैंक से उधार लिया, ठीक है। अब मैं हूँ, सपोज मैंने उधार लिया, अब कौन सी दो ट्रांजैक्शंस पॉसिबल है? एक, मेरे पास कैश आया, ठीक है, भले उधार का आया, कैश आया मेरे पास, तो कैश बढ़ता है तो क्या होता है, दस हज़ार का कैश आया तो वो क्या होगा, डेबिट, क्योंकि कैश हमारी एसेट कहलाती है and asset increases goes towards the debit side. Now दूसरी क्या हुई, हमारी लाइबिलिटी भी इंक्रीज हुई, उधार भी बढ़ा, तो उधार बढ़ता है, लाइबिलिटी बढ़ती है तो हमारे क्रेडिट साइड पे जाती है, यानी टेन थाउजेंड क्रेडिट होंगे। सो, इस तरह से हमारी डबल एंट्री काम करती है। अब मैं आपको इंडिविजुअली एसेट्स के क्लासिफिकेशन थोड़ा बताती हूँ कि एसेट्स एक इस हिसाब से कैलकुलेट, या तो वो टेंजिबल होते हैं या इनटेंजिबल हो सकते हैं। रिमेंबर, टेंजिबल और इनटेंजिबल। टेंजिबल जिनको हम फिज़िकली देख सकते हैं, जिनको हम टच कर सकते हैं, जिन्हें हम फील कर सकते हैं, वो हमारे टेंजिबल एसेट हैं। उसकी एग्जांपल होगी पैसा, पैसा हम टच कर सकते हैं। लैंड, बिल्डिंग, बिल्डिंग को भी हम टच कर सकते हैं, व्हीकल्स, इक्विपमेंट, ये सारे हमारे टेंजिबल एसेट्स हैं। इनटेंजिबल एसेट ऐसी चीज़ जिसे हम टच नहीं कर सकते, जिसको हम क्या फिज़िकल अपीयरेंस नहीं है, जस्ट हम ये कहते हैं कि वो हमारी इमेजिनरी, लेकिन वो एसेट्स एग्जिस्ट करते हैं। इसका एग्जाम्पल है अकाउंट रिसीवेबल, Account receivable basically वो पैसा होता है जो हमें दूसरों से रिसीव करना होता है। अकाउंट रिसीव, रिसीव यानी हमें रिसीव करना है क्योंकि हमने दूसरों को पैसा दिया है, दूसरों ने हमें देना है। ये इमेजिनरी हम लोग क्रिएट करते हैं कि ये हमारा इंटेंजिबल एसेट है। पैटेंट्स, पैटेंट्स और कॉपीराइट्स जो कंप दूसरों लोगों के होते हैं, हमारी कंपनी के हो सकते हैं कॉपीराइट, प्रोडक्ट के किसी के हो सकते हैं, किसी बुक के कॉपीराइट हैं, वो सारे हमारे इंटेंजिबल एसेट्स कहलाते हैं। अब एसेट्स को हम लाइफ स्पैन के हिसाब से भी डिवाइड करते हैं, मतलब टाइम पीरियड के हिसाब से वो होते हैं current assets and fixed asset. Current assets वो एसेट जो ईजिली कंज्यूम हो सकते हैं या ईजिली सोल हो सकते हैं या कन्वर्ट हो सकते हैं पैसे में विद इन वन ईयर, उनको हम करंट एसेट बोलते हैं। करंट एसेट की एग्जांपल है cash, account receivable, prepaid expense. वैसे आप सोचेंगे प्रीपेड एक्सपेंस तो एक्सपेंस होना चाहिए, बट नो, प्रीपेड है। प्रीपेड मतलब ऐसा खर्चा जो हमने एडवांस में पे कर दिया है, वो अभी एक्सपायर नहीं हुआ, तो उस एक्सपेंस को हम क्या बोलते हैं, एसेट, और वो करंट एसेट होता है। Now fixed asset. Fix asset वो टेंजिबल एसेट्स हैं जिनको हम ईजिली वन ईयर में कन्वर्ट नहीं कर पाते। ये होते हैं भारी एसेट, हमारी हो गई मशीनरी हो गई, हमारी बिल्डिंग हो गई, हमारे व्हीकल्स हो गए। फिक्स एसेट्स बेसिकली इनकी कॉस्ट बहुत ज़्यादा होती हैं, ठीक है। और ये हमेशा रिमेंबर that thing, जो फिक्स्ड एसेट होते हैं वो डेप्रिशिएट होते हैं, रिटर्न ऑफ होते हैं, यानी फिक्स्ड एसेट्स की वैल्यू कम होती जाती है आहिस्ता आहिस्ता। इसके बारे में depreciation is one of the most important topic and I will discuss them in further slides और लेक्चर्स के डेप्रिसिएशन क्या होता है, लेकिन रिमेंबर डेप्रिसिएशन लगती है हमारे फिक्स एसेट्स पे। अब आ जाते हैं लाइबिलिटी। लाइबिलिटी मैंने आपको ऑलरेडी बताया कि वो हमारी ऑब्लिगेशन है या उधार है। अब लाइबिलिटी भी दो टाइप की होती है, करंट लाइबिलिटी, दूसरी होती है फिक्स फिक्स लाइबिलिटी या long term liability. Current liability same asset की तरह जो हमें विद इन ट्वेल्व मंथ्स में, एक साल के अंदर अंदर हमें पे करनी है, वो हमारी करंट लाइबिलिटी है। करंट लाइबिलिटी की एग्जांपल है सिंपल अकाउंट पेबल जो हमने पे करना है, ठीक है। उसके अलावा बैंक ओवरड्राफ्ट, बैंक ओवरड्राफ्ट भी हमारा याद रखिएगा करंट एसेट कहलाता है। इसको मैं आपके फ्यूचर लेक्चर्स में बताऊंगी कि करंट एसेट्स की लिस्ट दे दूंगी, करंट लाइबिलिटीज़ की लिस्ट दूंगी, फिक्स एसेट्स की लिस्ट दूंगी, लॉन्ग टर्म लाइबिलिटीज़, ताकि आप डिफ्रेंशिएट कर सको। कंपनीज वर्किंग कैपिटल कैसे बनता है जब हम करंट एसेट से करंट लाइबिलिटी को निकाल देते हैं। Managing short term debt and having adequate working capital is vital for companies long term success.
अब आ जाती हैं लॉन्ग टर्म लाइबिलिटीज़। ऐसी लाइबिलिटी, ऐसा लोन जो हम यूज़ कर रहे होते हैं टू परचेज़ और मेंटेन फिक्स्ड एसेट, जो हम लोग कोई बड़ी सी चीज़ परचेज़ करने के लिए कर रहे हैं, क्योंकि लॉन्ग टर्म लाइबिलिटी अमाउंट भी बहुत ज़्यादा होता है उसका, ठीक है। जो हमने फिक्स एसेट को बड़ा बिजनेस ख़रीदने के लिए, बनाने के लिए हमने जो लाइबिलिटी ली वो लॉन्ग टर्म होती है और वो एक जो है मंथ में, I mean to say one year में पे नहीं होती, और लॉन्ग टाइम के लिए होती है, थ्री इयर्स, फाइव इयर्स, तो वो हमारी लॉन्ग टर्म लाइबिलिटी कहलाती है। उसमें सबसे बेस्ट एग्जांपल होती है हमारे debentures. Now comes to equity. Equity क्या है? हमारा बिजनेस ऑनर का पैसा है, because ये हमारा ऑनर ही हमसे शेयर करता है, ठीक है। ये हमारी हो गई इक्विटी।